सो विडियो स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे दर्खवास्त है कि आप हमारे चानल को सब्सक्राइब कर दीजे जिससे मुझे और ज़्यादा विडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिल सके ये सीजन टू का स्पेशल एपिसोड है जिसमें क्वीन मेदूसा की स्टोरी बता अब फिर हमें एक रिगिस्तान को दिखाते हैं जिसमें कुछ बुरे इंसान फीमेल स्नेक्स को गुलाम बना कर कहीं ले जा रहे थे दूप के कारण उन सभी गुलामों को प्यास लग जाती है और उनमें से एक इंसान से पानी मांगती है जिस पर इंसान उसके पास आता है और उसको अब्यूस करके कहता है कि अगर पानी होता तो हम ही ना पी लेते उसे अब तभी वहाँ उन्हें एक पानी का व्यापारी देखता है जो उन्हीं की तरह आ रहा था अब वो सभी इंसान उस व्यापारी का पानी पीते हैं व्यापारी उस फीमेल स्नेक को देखते है और उसके पास जाने लगते हैं जब वो इनसान व्यापारी को सर्पेंट के पास जाता देखता है तो वो उसे रोकने की कोशिश करता है लेकिन जैसे ही वो उसको चूता है वैसे ही वो बर्फ में बदल जाता है अब इनसान के बागी आदमी उस व्यापारी पर हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं लेकिन वो व्यापारी अपनी आइस पावर से सब को फ्रीज कर देता है और अब यहां से हमें ये पता चलता है कि ये इनसान और कोई नहीं बलकि आइस एम्परर है वो अब उस फीमेल लड़की के पास जाता है और उसे बताता है कि मेरे एक दोस्त ने तुमें बचाने के लिए बेजा है और तुम अब मेरे साथ चलो अब दोनों एक जानवर पर बैटकर आगे बढ़ते हैं जहां रास्ते में वो फीमेल स्नेक आइस एम्परर से बहुत सवाल करती है जैसे कि वो कौन है और किसने उसे बचाने के लिए बेजा है और वो कहां जा रहे हैं लेकिन आइस एम्परर उसकी किसी बात का जवाब नहीं देते रास्ते में Snake Woman को कई अलग तरह के पौधे दिखते हैं जो असल में बहुत खतरनाक थे वो अब आगे बढ़ी रहे होते हैं कि तभी वहाँ एक काले कपड़े पहने आदमी आकर खड़ा हो जाता है और सीधे Ice Emperor पर हमला कर देता है दोनों में fight होने लगती है जिसमें दोनों ही बहुत खतरनाक तरीके से एक दूसरे पर अटक करते हैं और अब उन दोनों में से कोई भी नहीं जीत रहा होता अब Ice Emperor उस Warrior से पूछता है कि तुम एक Snake Warrior हो लेकिन मुझे क्यों मार रही हो जिस पर वो Snake Warrior कहती है कि ये बात तुम्हें जानने की ज़रूरत नहीं और फिर वहाँ illusion create करके उसे चलावा देने की कोशिश करती है लेकिन Ice Emperor उसके चलावे को तोड़ देते हैं और अब फिर से दोनों में iconic level की fight होने लगती है लेकिन इस बार Snake Woman Ice Emperor को हराने में काम्याब हो जाती है और वो सीधे Ice Emperor की गाड़ी के अंदर उस female snake के पास जाने लगती है लेकिन गाड़ी को खोलने पर उसे वहाँ female snake नहीं दिखती अब हमें पता चलता है कि Ice Emperor को इस woman snake के आने का पता था इसलिए उसने पहले ही female snake को एक जगह चुपा दिया था अब वो फिर female snake को लेकर सीधे एक wine shop में जाता है female snake को ये लगता है कि कहीं वो इसको यहाँ बेच तो नहीं देगा असल में female snake को अपना past बिलकुल याद नहीं था उसे तो अपना नाम तक याद नहीं था female snake को लाने का इनाम मुझे दे दो female snake का शक अब यकीन में बदल जाता है और वो समझ जाती है कि ice emperor एक अच्छा इंसान नहीं है अब जब ice emperor अपनी बात खतम करता है और जब उसे bartender कोई जवाब नहीं देता तो वो उसके पास जाकर उसे देखता है तो वो उसे मरा हुआ पाता है वो bartender के हाथ में जो महेंगी वाली अंगूटी थी उसे उतार कर अपनी payment के रूप में अपने पास रख लेता है और वहाँ से जाने लगता है female snake पूछती है कि अब यहाँ मेरे साथ क्या होने वाला है जिस पर ice emperor उसे बताता है कि क्योंकि तुम्हें मंगाने वाला owner मर गया है इसलिए अब तुम free हो अब उस लड़की के पास अपना कोई नहीं था और उसे तो अपना नाम भी नहीं पता था वो बेचारी अब कहा जाती इसलिए वो ice emperor से request करती है कि आप ही मुझे अपने साथ ले चलो मैं आपकी गुलाम बन कर रह लूँगी लेकिन ice emperor उसे साफ मना कर देता है अब ice emperor वहां से जाने ही लगता है कि तभी वहां आसपास बहुत बड़ा बुकम पाने लगता है और तभी वहां snake warriors भी आ जाते है और उनके साथ महां queen medusa भी होती है एक इनसान snakes को देखकर उन पर हमला करने की सोचता है लेकिन queen medusa उसे दूर से ही भसम कर देती है अब queen medusa bartender के पास आती है और उसे मरा हुआ देखती है असल में ये bartender snake women's को यहां किदनाप करके मंगवाता था और उन्हें बेच दिया करता था अब ice emperor और वो female snake नीचे की तरफ छुपे हुए थे अब female snake अपने ही जैसे और लोगों को देखकर उनसे मिलने की कोशिश करती है लेकिन ice emperor उसे उनसे मिलने नहीं देता female snake को अब और भी सादा vision साने लगते है और वो रोने लगती है वही queen medusa को जब यहां पर कुछ नहीं मिलता तो वो यहां से चली जाती है अब queen medusa के आदमी सबी लोगों को जो बार के अंदर मौजूद थे उनको बहरह में इसे मार डालती है अब ice emperor और वो female snake भी उनके जाने के बाद बाहर आते हैं और snake woman उसके साथ travel करना शुरू करती है ice emperor ने जो पहले एक snake woman से लड़ाई की थी उस लड़ाई में woman snake ने ice emperor को काट लिया था जिस वजह से ice emperor के shoulder से होते हुए उसकी body तक poison फैलना शुरू हो गया था और अब ice emperor थोड़ा थोड़ा बिमार भी होने लगा था अब वो फिर चलते चलते बहुत दूर तक आ जाते हैं और चलने की वजह से female snake ठक जाती है अब उन्हें खाने के लिए खाना चाहिए था और तभी उन्हें कुछ व्यापारी आते हुए नजर आते हैं ice emperor तुरंट उनके पास जाता है और उनसे खाना चीनने के लिए उनपर अटाक करने के लिए रेडी हो जाता है अब ये देखकर female snake तुरंट वहाँ ice emperor को रोगती है और व्यापारियों से कहती हैं कि हमें सिर्फ खाना चाहिए वो उन्हें अपना गले का लॉकेट उता कर उनसे खाना मांगती है लेकिन अब फिर भी ice emperor उन सब पर अटाक करकर उनको घायल कर देता है female snake ice emperor वर बहुत गुस्सा होती है क्योंकि बिना लड़ाई किये भी ये खाना देने को तयार थे लेकिन ice emperor woman snake को इन व्यापारियों की सचाई बताता है ये सारे व्यापारी snake woman को बेचने का धंदा करते हैं और ice emperor इन्हें रोकना चाह रहा था अब तभी वो घायल हुए इंसान खड़े हो जाते हैं और अब वो ice emperor पर हमला कर देते हैं ice emperor के सामने वो सब एक तुच से इनसान थे और ice emperor उन्हें असानी से मार देता है अब ice emperor उन बंदी बनाई हुई snakes woman के पास जाता है और उन snakes woman को भी मारने लगता है क्योंकि अगर ये snake woman वापिस अपने शेहर में गई तो वो इनसानों की शिकायत queen medusa से जरूर करेंगी और queen medusa को गुसा आ जाएगा और फिर चारों तरफ इनसानों की लाश बिच जाएंगी इसलिए इस matter को ice emperor यहीं इनको मार डाल कर सुलजाने का decide करता है लेकिन तब ही female snake वहाँ आती है और उसे मना करती है लेकिन जब ice emperor उसकी बात नहीं सुनता तो female snake ice emperor को दो भी बचार देती है ice emperor के शरीम में poison था इस वज़े से वो एक बार गिरने के बात बहुशी हो जाते हैं और जब उनकी आँख खुलती है तो उन्हें पता चलता है कि इस female snake ने उन सभी बंदी बनी हुई snakes को छोड़ दिया है अब ice emperor उसे गुसा होता है लेकिन अब वो कर भी क्या सकता था इसलिए वो दोनों इस desert से बाहर जाने लगते हैं अब वो दोनों रात में गुफा के अंदर जाते हैं जो असल में ice emperor नहीं बनाई थी उस गुफा के अंदर ice emperor की हालत उस poison की वज़े से और बिगरती जा रही थी female snake एक चाकू लेकर उस poison को हटाने का कोशिश करती है लेकिन इतना करना भी sufficient नहीं था इसलिए ice emperor को बचाने के लिए वो अपने मूँ से poison चूस चूस कर बाहर फेकने लगती है और अब कुछ देर बाद ice emperor सही हो जाते है हाला कि poison खतम नहीं हुआ था लेकिन अब ice emperor काफी जादा अच्छा महसूस कर रहा था अब फिर रात में female snake भी सो जाती है लेकिन जब उसकी आँख खुलती है तो वो बहर बहुत सारे snakes को देखती है जो ice emperor पर हमला कर रहे थे ice emperor भी बड़ी बहादुरी के साथ उन सब का सामना कर रहे थे लेकिन वहां बहुत सारे snakes मौजूद थे और वो सब queen medusa के आत्मी थे वो सब मिलकर जब ice emperor पर हमला करते हैं तो ice emperor सहन नहीं कर पाते और उन्हें बहुत सारी तीर भी लग जाते हैं वहीं गुफा के अंदर वो woman snake जिसने ice emperor को poison दिया था वो भी आ जाती है वो female snake की तरफ उसे मारने को बढ़ रही थी जब वो आगे बढ़ रही थी तब ऐसा लग रहा था मानो वो woman snake उसे मारना नहीं चाहती हो लेकिन मजबूरी में उसे ऐसा करना पड़ रहा हो अब वहाँ ice emperor जो snake से लड़ रहा था वो जब ये देखता है कि female snake की जान खत्रे में है तब वो तुरंट अपनी पूरी शक्ती के साथ वहाँ आता है और वहाँ बड़ी कोशिशों के बाद female snake को लेकर वहाँ से उन्हें चकमा देकर भागने में काम्याब हो जाता है अब फिर ice emperor और female snake जो उनकी नसरों से दूर आ गए थे वो अब इस desert को छोड़ कर जाने का decide करते हैं वहाँ वो एक दूसरे से बात करते हैं और हमें पता चलता है कि ice emperor को female snake से प्यार हो गया है लेकिन एक female snake एक इनसान से प्यार करे ये rules के खिलाफ था इसलिए ice emperor चिंतित हो जाता है और दुखी होकर अब उसे अपनी life के बारे में सब बताता है ice emperor का जन demanding and traditional organization में हुआ था वहाँ जो भी जनम लेता था उनका भागये बड़ों के द्वारा पहले ही decide कर दिया जाता था वहाँ जनम लेने वाला हर व्यक्ति सिर्फिक कटपुतली के समान था उन्हें हर काम organization के कहने पर करना पड़ता था और उन्हें organizations अलग-लग missions देती थी जिनें उन्हें पूरा करना होता था ice emperor इन missions को पूरा करने में बहुत माहिर था और उसकी एक साथी भी थी जो उसके साथ इन missions को पूरा करती थी ice emperor और उसके साथी के बीच प्यार हो गया था लेकिन इन लोगों को प्यार करने की आजाद ही नहीं थी और जब ये बात और्गनाइजेशन को पता चली तब उन्होंने बहुत गुसा किया वो इन दोनों को मृत्यूदन भी दे सकते थे लेकिन आइस एंपरर की साथ ही ने आइस एंपरर को बचाने के लिए खुद की चेस्ट में खुद का ही खंजर घुब दिया जिससे वो वही मर गई तब से मैं उसकी डेथ का जिम्मेदार खुद को मानता हूँ और असल में मैं हूँ भी अब फीमेल स्नेक उसकी इस दुख भरी स्टोरी को सुनकर दुखी हो जाती है वही अब हमें कुईन मेदूसा को दिखाते हैं और उसकी बैक स्टोरी को बताते हैं असल में कुईन मेदूसा ही भेज बदल कर काले कपड़े पहन कर वोमें स्नेक बना करती है उन्होंने ही बार्टेंडर को पैसे देकर स्नेक्स वोमें को मंगवाया था तांकि वो उन वुमेंस में से उस फीमेल स्नेक को ढूंड सकें लेकिन जब बार्टेंडर उससे स्नेक वुमें अपने आयाशों के लिए मंगाने लगा तब क्वीन मेदूसर ने गुस्से में उसे मार डाला था वो असल में आयस एंपरर के पीछे नहीं बलकि इस फीमेल स्नेक के पीछे है और वो इस स्नेक को मारना चाती है वही आईस एंपरर और फीमेल स्नेक अब अपने अपने रास्ते जाने का डिसाइड करते हैं और अब Ice Emperor उसे अपनी अंगूठी दे कर ये कहता है कि तुम शेहर के बाहर जाकर Teng Shand के पास जाओ और उन्हें ये अंगूठी दिखाना, वो समझ जाएंगे कि तुम मेरे साथ हो और वो तुमारी रक्षा करेंगे। अब फीमेल स्नेक भी उसे अपना वो लॉकेट देती है और कहती है कि तुम भी इससे संभाल कर रखना अब फीमेल स्नेक डेजट के बाहर जाने लगती है और Ice Emperor उसे कहता है कि वो भी शेहर के बाहर जाएगा असल में फीमेल स्नेक और कोई नहीं बलकि Queen Medusa की छोटी बहन है सदियों से एक खास तरह के अंडे से Queen Medusa का जनम होता है और जब वो Queen बड़ी होती है तो उसे Queen Medusa बना दिया जाता है लेकिन जब इस बार ये खास तरह का अंडा फूरता है तो उसमें से दो जुर्वा बहने निकलती हैं अब Elders का मानना था कि Queen सिर्फ एक ही बन सकती है और दूसरी लड़की को मरना होगा इसलिए अब दोनों बहनों को ही Choice दी जाती है कि उसमें से कोई एक दूसरे को मार डाले जिससे एक जो जिन्दा बचे वो Queen बन पाए और उसमें चोटी बहन को बड़ी बहन को मारने के लिए कहा जाता है लेकिन चोटी बहन अपनी बहन को नहीं मारती और वो अपना मुकट उतार कर अपनी बड़ी बहन को पहना देती है और वहां से फिर तुरंत अपनी शक्तियों का यूज करके पॉर्टल बना देती है और वहां से भाग निकलती है अब ऐसा पॉर्टल बनाना रूल्स के खिलाफ था और क्योंकि अब बड़ी बहन कुईन मेदूसा बन गई थी ताकि वो उसे मार सके वही प्रेजन्ट में आइस एम्परर और कुईन मेदूसा के बीच लड़ाई हो रही थी जिसमें दोनों एक दूसरे पर भारी पर रहे थे अब वो दोनों ही अपनी फुल स्ट्रेंथ में आ जाते हैं और दोनों ही एक दूसरे पर अपनी सारी शक्तियों से वार करते हैं लेकिन तबी नीचे से वो फीमेल स्नेक जिसको अपनी सच्चाई का पता चल गया था वो उड़कर उपर आती है और उनकी शक्तियों के बीच में आ जाती है आइस एमपरर तुरंट उसको बचाने उसके पीछे दोड़ता है और वो उसे बचा भी लेते लेकिन ऐसा करते वक्त वो फिर भी बहुत ज़ादा गहल हो जाती है अब क्वीन मेडूसा को भी अपनी चोटी बहन को इस हालत में देखकर बहुत दया आ जाती है और वो तुरंट उसके पास जाती है वो अपनी बहन से सौरी बोलती है और उनसे कहती है कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ अब आइस एमपरर जो हमेशा गुस्से में रहा करता है वो भी आज फूट फूट कर रो पड़ता है और ये सीन बहुत जादा इमोशनल था अब क्वीन मेडूसा अपनी चोटी बहन को गोद में उठाती है और अब एल्डर्स उसे इसको जान से माने का ओडर देते हैं लेकिन अब क्वीन मेडूसा गुस्से में आ जाती है और वो सबसे ये बोलती है कि हम हमीशा से पुरानी रूल्स को फॉलो करते आ रहे हैं लेकिन अब ऐसा नहीं होगा समय के साथ परंपराएं बदलेंगी और पुरानी परंपराएं जिनका कोई सेंस नहीं बनता वो नश्ट की जाएंगी अब क्यूंकि वो क्वीन थी इसलिए सब सेनिक उसके सामने जुग जाते हैं और एल्डर्स को भी क्वीन के आगे नतमस्तक होना पड़ता है और यहीं इस तरह ये एपिसोट खतम हो जाता है